Hello everyone, welcome to Goldy's tasteful kitchen. आज हम Wheat Flour का पिज्जा बना रहे हैं गेहूं के आटे से, तो आपको बताते हैं। ये देखिए, हमने जो है पहले ईस्ट लिया है, ये इंस्टेंट एक्टिव dry yeast है, एक चम्मच लेंगे हम। उसके बाद हम आधा चम्मच इसमें चीनी लेंगे। चीनी डालने से शुगर, ये अपना जो ईस्ट है वो एक्टिव हो जाता है। एक कप हमने पानी लिया है इसको मिलाने के लिए, आप देख सकते हैं, इसको हमने अलग से ले लिया है। Olive Oil है three tablespoon, extra virgin oil, olive oil हमने लिया है। और रेगुलर आटा जो आप चपाती बनाते हैं ना जिस आटे की, वो आटा हमने तीन कप लिया है। और जो Salt है वो हमने आधा चम्मच लिया है नमक। तो इस तरह से ये सारे INGREDIENTS हैं। और अब हम इसके पिज्जा बनाने की शुरुआत करते हैं, पिज्जा बेस बनाते हैं। एक बड़े खाली बाउल में हम पहले ईस्ट डालेंगे और ईस्ट को एक्टिवेट करने के लिए हम इसमें Sugar डालेंगे, चीनी, क्योंकि उससे जो है ये ईस्ट एक्टिवेट हो जाता है जल्दी से। उसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे और इसको डिज़ोल्व करेंगे, मिक्स करेंगे अच्छे से। हमें नमक इसमें पहले नहीं डालना है, क्योंकि जो Sugar है, चीनी है, वो ईस्ट को एक्टिवेट करता है और नमक ना डेड करता है, तो इसलिए हम नमक अभी नहीं डालेंगे। डिज़ोल्व हो जाए तब तक हमें इसे विस्क करना है। अब देखिए Sugar डिज़ोल्व हो गया है। अब हम इसमें आटा डालेंगे। आटा डाल देंगे सारा जितना भी हमने लिया है। बहुत अच्छा रहता है ये बनाना, आप ज़रूर बनाइएगा इस तरह से आटे से पिज्जा बेस। इसके बाद हम Olive Oil डालेंगे और इसको मिक्स करेंगे। सबसे लास्ट में हम नमक डालेंगे, ठीक है ना। तो ये आप ध्यान रखेंगे, लास्ट में नमक डालेंगे, फिर मिक्स करेंगे अभी हम इसको और गूंथेंगे अच्छे से। देखिए ऐसे हाथ से मिक्स करना है हमको, धीरे धीरे। जैसे गेहूं का चपाती के लिए आटा गूंथते हैं ना, वैसे नहीं करना है इसको, ऐसे चारों तरफ से हल्का हल्का मिक्स करना है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स में, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि मेरी लेटेस्ट अपडेट्स आप तक पहुंचती रहे। तो आप इस तरह से हल्के हाथ से इसको मिक्स करते रहिए।
अब यहाँ मुझे ना आटा थोड़ा टाइट लग रहा है तो मैं पहले इसमें ना एक टेबल स्पून पानी डालूँगी। एक टेबल स्पून डाल के देखूँगी, यानी आटा हमें बहुत टाइट नहीं लगाना है ना। मिक्स करेंगे इसको दोबारा से और देखते हैं हमें कितने पानी की ज़रूरत पड़ती है। अभी भी मुझे लग रहा है कि एक टेबल स्पून पानी मैं और डाल सकती हूँ, तो मैं इसमें एक टेबल स्पून पानी और डालूँगी और इसको मिक्स करूँगी। तो यानी आपको बहुत, जो मैंने नाप लिया था एक कप का, और उसके बाद आप दो, दो टेबल स्पून पानी डालें और इस तरह से आटा तैयार कर लें। तो आटा बहुत सॉफ्ट है, देखिए उंगली लगाकर मैं दिखा रही हूँ। इसके ऊपर थोड़ा सा पानी लगाएं, थोड़ा सा पानी ऐसे लगा दें और इसको 45 मिनट्स के लिए हम रखेंगे। 45 मिनट से 2 आवर्स के लिए रख देंगे, यानी आटा डबल हो जाना चाहिए। ये देखिए आटा कुछ ऐसा है, देख रहे हैं आप, साइड से देखिए कितना इसमें फूला हुआ है, कितना नहीं फूला हुआ है, आप देख सकते हैं। अब हम इसको गीले कपड़े से ढक देंगे, गीला कोई भी साफ टॉवल लेके उसको ढक देंगे और उसके ऊपर भी हम एक थाली या प्लेट उल्टा ढक देंगे ताकि वो अच्छे से ना फूल जाए। इसमें इसमें हम नींबू का रस मिलाना भूल गए, तो मैं अभी डाल रही हूँ, एक टेबल स्पून नींबू का रस डाल रही हूँ। आप पहले से डाल दीजिए और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। हाथ से मिला लेंगे इसको अच्छे से, ऐसे पंच करके। आप जैसे मैंने बनाया ना वैसे कीजिएगा बिल्कुल, और ऐसे करके हम इसको ढक देंगे वापस गीले कपड़े से और प्लेट से ढक देंगे। अब ये देखिए हम एक डेढ़ घंटे के बाद इसको देख रहे हैं तो आटा जो है वो बहुत अच्छे से फूल गया है, इसमें जाली पड़ गई है, यानी कि ईस्ट ने अपना काम कर दिया है। तो अब हम इसको एक टेबलस्पून के करीब Olive Oil और डालेंगे और इसको ऊपर से लगाकर और पंच करेंगे ऐसे। इस तरह से आपको करना है आटे को। अगर आप मेरे तरीके से बनाएंगे ना तो बहुत अच्छा बनेगा। इस तरह से आप आटे को पंच कर लेंगे और इसको इकट्ठा कर लेंगे एक जगह। ये देखिए स्मूथ हो गया है और इसकी लोई बनाकर हम पिज़्ज़ा बेलेंगे। अब हमने अवन की ट्रे में ना फॉइल पेपर को लगा लिया है और उसको ऑयल से ग्रीस कर लिया है इस तरह से। इसको अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लें ताकि वो जो पिज़्ज़ा बेस है ना, जो हम इस पे रखेंगे तो वो चिपके ना। ये अवन की ट्रे इतनी बड़ी है कि मैं इसमें चार पिज़्ज़ा बेस रखने की कोशिश करूँगी, तो ताकि आगे पीछे सेट करके ना चार बेस एट ए टाइम सिक जाए।
तो मोटाई आप देख रहे हैं ना, मैंने इतना मोटा रखा है इनको, ना पतले हैं बहुत और ना बहुत मोटा है। तो ये पिज़्ज़ा बेस बहुत अच्छे बनेंगे। और ये देखिए मैंने पनीर को सौते कर लिया है, capsicum को काट लिया है, ब्रोकली बॉइल्ड है, seedless Tomato है, Boiled corn है, प्याज काट ली है, Mushroom है। तो आप जो भी सब्जियां चाहें ना, जो आपको पसंद है वो डाल सकते हैं। बारीक हरी मिर्च भी हमने काट के रखी है, अगर आपको बच्चों को देना है तो हरी मिर्च ना डालें, नहीं तो आप डाल सकते हैं। तो अब हम सबसे पहले ट्रे में ये चार पिज़्ज़ा बेस सेट करेंगे। थोड़ा सा आगे पीछे करके, मतलब उनको बिल्कुल लाइन में ना करें ताकि एक दूसरे से चिपके ना। तो थोड़ा सा इसको सेट करेंगे और इसको स्मूथली रखेंगे ठीक करके। तो आप पहली बार बना रहे हैं तो थोड़ा ध्यान रखिएगा, अवन में रखते हुए आपके हाथ ना जलें, कुछ इस तरह से उसको रखिए। और अब हम ये दिखा रहे हैं आपको चीज़ दो तरह का लिया है हमने। ये डेलेक्टा का Mozzarella Cheese लिया है और ये डेलेक्टा का ही मैंने प्रोसेस चीज़ है जिसको ग्रेट कर लिया है, नॉर्मल चीज़ है। और ये हमने पिज़्ज़ा Origano किया का लिया है, इसमें ना Salt मिक्स आता है तो मुझे ये बहुत टेस्टी लगता है। वर्जिन कोकोनट, वर्जिन ये Olive Oil है, ये भी डेलमोंट का है। और बाकी सारी सब्जियां हैं। तो ये देखिए हमने फन फूड का पिज़्ज़ा एंड पास्ता सॉस लिया है। आप सिंपल सॉस भी लगा सकते हैं अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं। और घर में मैंने एक पिज़्ज़ा बेस डाला हुआ है बना के पिज़्ज़ा सॉस, घर की बनी भी आप यूज़ कर सकते हैं। अब हम ट्रे में सेट करने के बाद ही ना ये Pizza Pasta Sauce लगा रहे हैं इसके ऊपर। आपने ट्रे में लगा लिया और आराम से बाहर ट्रे निकाली हुई है हमने, अभी अवन में नहीं रखी है, उसके ऊपर हम सब में ये सॉस लगा देंगे। ये हमारा कैफ का ओवन है और हम इसे नॉन फैन वाले मोड पे रखा रखेंगे। 230 डिग्री पर हम रखेंगे इसको और 15 मिनट्स के लिए हम प्री हीट करेंगे। तो ये सेट कर लेंगे। जैसे आपका ओवन वर्क करता है आप उस तरीके से कर सकते हैं। अलग अलग ओवन का अलग अलग वो होता है टेम्परेचर वगैरह साइज़ के हिसाब से। और अब हम जो है सबसे नीचे वाले रैक में इसको रखेंगे। तो ये देखिए हम सबसे पहले डाल रहे हैं Pizza Pasta Sauce के बाद ये चीज़, Mozzarella Cheese. Mozzarella Cheese अच्छे से डालने के बाद हम डालेंगे सौते किया हुआ पनीर, पनीर के पीसेस। कुछ बच्चे ना केवल पनीर कॉर्न का ही खाते हैं, चीज़ का, तो उनके लिए मैं ये बता रही हूँ एक पिज़्ज़ा। और इसके ऊपर हम Boiled corn डालेंगे और उसके ऊपर फिर से ना हम ग्रेट किया हुआ चीज़ डालेंगे। और ये चीज़ डिलेक्टा का है, Grated cheese जो है वो डाल देंगे। तो ये बहुत सारा चीज़ी पिज़्ज़ा बन जाएगा। तो इसको बच्चे बहुत शौक से खाते हैं। इस तरह से आप बना सकते हैं। देखिए खूब सारा चीज़ डाल देंगे। ये आप अपनी मर्ज़ी से कम ज़्यादा सब्जियां कर सकते हैं।
अब हम दूसरे भी बेस में जो पिज़्ज़ा है उसके उसके ऊपर हम कॉर्न डाल रहे हैं। तीनों पे कॉर्न डाल देंगे। जो सब्जियाँ आपको पसंद हैं आप यूज़ कर सकते हैं, जो नहीं पसंद है उसको आप स्किप कर सकते हैं। तो ये आपकी चॉइस है कि आप टॉपिंग्स में क्या-क्या ऐड करना चाहते हैं। तो इसलिए मैंने आपको कोई ख़ास मेज़रमेंट वेजिटेबल्स का नहीं दिया है। तो अच्छे से कॉर्न डाल देंगे हम। तो ये हमने सब्जियाँ डाल दी हैं, capsicum डाल दिया है, पनीर डाल दिया है तीनों में, फिर ऊपर से Grated cheese डाल रहे हैं। अब हमने इसमें प्याज डाल दिया है, Mushroom डाल दिए हैं, एक में ब्रोकली, Mushroom, एग्जॉटिक वेजिटेबल्स ये सारा डाल दिया है। पिज़्ज़ा इस तरह बन गया। तो अलग-अलग टॉपिंग से आप बना सकते हैं। थोड़ा Origano डाल दिया है हमने ऊपर से। आपको दिख रहा है ना, एक बिल्कुल वाइट है, उसमें हमने कोई वेजिटेबल नहीं डाली है। और ये मैंने Olive Oil लेके ना उसमें Origano मिक्स कर लिया है। तो अब हम एक आधा आधा चम्मच ना सभी पिज़्ज़ा पे थोड़ा ऐसे स्प्रेड कर देंगे ऊपर से। और यकीन मानिए ये इतना टेस्टी लगेगा ना आपको पिज़्ज़ा, आप बाहर से पिज़्ज़ा मंगाना भूल जाएंगे। ये मेरा आपसे वायदा है। आप इस तरह से बनाकर देखिए। और ऐसा नहीं है कि अवन है, है नहीं तो आप नहीं बना सकते हैं। आप इसको बेस को अवन में बना के या बेस रेडीमेड लेके आप पिज़्ज़ा तवे पर भी बना सकते हैं, जो मैंने पहले आपको बनाना बताया है। तो इस तरह से आप बनाइए और बच्चों को खिलाइए, बड़ों को खिलाइए। मैं इसमें हरी मिर्च ऐड कर रही हूँ, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। एक पिज़्ज़ा बेस में हमने जिसमें चीज़ और कॉर्न डाला है उसमें हमने हरी मिर्च नहीं डाली है। तो इस तरह से हमने अपने पिज़्ज़ा को तैयार कर लिया है। अब हम ये नीचे वाले रैक में रख देंगे और अवन को बंद कर देंगे। ये देखिए हमने ये टेन टू ट्वेल्व मिनट्स हो गई हैं और पिज़्ज़ा इस तरह से तैयार हो गया है। अब हम दो तीन मिनट के लिए ना ऊपर वाले रैक में भी रखेंगे। तो बस ऊपर वाले रैक में इसको दो तीन मिनट के लिए रखना है ताकि हल्का सा नीचे से भी क्रिस्प हो जाए। थोड़ा सा उतारने में मुश्किल आ जाती है क्योंकि चीज़ नीचे मेल्ट होके लग जाता है, लेकिन धीरे से आप पेशेंस के साथ रखिए और बस हमारे पिज़्ज़ा तैयार हैं। और ये देखिए फर्स्ट पिज़्ज़ा हमारा जिसमें चीज़ और कॉर्न डाला था, वाओ क्या अच्छा कलर आया है, ब्राउन कितना बढ़िया क्रिस्पी। तो आप ज़रूर बनाइए, ज़रूर खाइए ये tasty tasty yummy yummy pizza. Wow देखिए लग रहे हैं ना यमी, और आप साइड्स देख रहे हैं ब्राउन आ गया है। बहुत ही Tasty Pizza है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thank you so much for watching.